खबर बासवाडा से है जहां चोबिसा का पहला गाउं में एक सिर्फरे प्रेमी ने प्रेमी का पर तलवार से जान लिवा हमला कर दिया दरसे प्रेमी दिलिप अपनी प्रेमी का की शादी दूसरी जगे होने से काफी नाराज चल रहा था इसके चलते उसने अंधेरे का फाइदा उठा कर प्रेमिका पर तलवार से वार कर दिया अचानक हुए इस हमले में प्रेमिका गंभी रुप से घायल हो गई वहीं परिजनों के आने से पहले ही आउरोपी दिलेप मौके से फरार हो निकला फिलहाल पीडिता का अस्पताल में इलाज चल रहा है आपको बतादों में घटना बासवडा की है जहां एक सिर्फरे प्रेमिका पर तलवार से वार कर दिया इस हमले में गंभी रुप से प्रेमिका घायल हो गई वहीं मौके पर जब परिजन पहुंचे उससे पहले ही ये सिर्फरा आशिक मौके से फरार हो निकला फिलहाल दोनों ही पक्षों में से किसी ने भी ये मामला पुलिस में दर्ज नहीं करवाया है बता दूं कि ये प्रेमि प्रेमिका से नाराज चल रहा था चूंकि उसकी शादी कहीं और की जा रही थी और इसी के चलते उसने अंधेरे का फायदा उठा कर इस लड़की पर तलवार से वार कर दिया और इसके बाद वहां से फरार हो निकला